Hello everyone, I hope आप सभी लोगों की RO/ARO की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज से अराउंड 12 डेज बाद आपका UKPSC का RO/ARO की जो एक बहुत प्रमुख वैकेंसी है उसका पेपर स्टेट के विभिन्न जनपदों में शेड्यूल्ड है। तो आशा करता हूँ कि आप सभी का जो रिवीजन है वह बहुत अच्छा चल रहा होगा। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करने वाला हूँ। पहला पॉइंट जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो तो यह है दैट आपके जो लास्ट 12 डेज हैं, 12 डेज़ की मैं बात करूंगा because 5 तारीख यानी कि कल आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे आयोग द्वारा, आपको पता चल जाएगा आपका एग्जामिनेशन सेंटर कौन सा रहने वाला है। एंड उसके बाद आपका मोटा मोटा 12 दिन बाद यानी कि 5 से 17 तारीख को आपका पेपर ये, तो लास्ट 12 डेज़ में आपकी स्ट्रेटेजी क्या रहनी चाहिए। एंड जो सेकंड पॉइंट मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ that is आपको कितना सेफ मार्क्स के लिए एम करना चाहिए इस पेपर में। ऑलराइट, तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। बट उससे पहले let me tell you that RO/ARO में बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन आपका Current Affairs का भी आपको देखने को मिलता है। बिसाइड्स uttarakhand GK, Current Affairs एक ऐसा टॉपिक है जिससे जो भी क्वेश्चन आते हैं, अगर आपने अच्छे से लास्ट 6-7 मंथ्स के Current Affairs पढ़े हुए हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चंस आप क्रैक कर लेंगे। अगर आपके 12 से 15 क्वेश्चंस RO/ARO में करंट के आते हैं तो I am sure आप कहीं ना कहीं 15 में से 13-14 क्वेश्चन तो इजीली स्कोर कर लेंगे if you have studied Current Affairs thoroughly. And मैं अपने चैनल पर ऑलरेडी Current Affairs की 6 वीडियोस पहले अपलोड कर चुका था, यानी कि 150 क्वेश्चन मैंने पहले अपलोड किए थे ईओ से पहले, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एग्जाम से पहले, जिससे काफ़ी स्टूडेंट्स को मदद मिली थी एंड उससे काफ़ी क्वेश्चन आपके ईओ के एग्जाम में भी आपको देखने मिले थे। एंड हाल ही में मैंने 4 वीडियोस और अपलोड करी हैं, चारों वीडियो को एक ही वीडियो में कंबाइन करके मैंने 100 क्वेश्चंस की अभी हाल ही में एक लाइव सेशन के द्वारा कल ही एक वीडियो डाली है जिसमें 100 और मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके RO/ARO के लिए डिस्कस करे हैं एंड कुछ इंपॉर्टेंट थीम्स भी मैंने डिस्कस करी हैं जिससे आपको रिपीटेडली क्वेश्चंस देखने को मिले हैं UKPSC में। तो उन सभी वीडियोस को जो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ टाइम टाइम पे, उनको एक बार जरूर देख के जाएं। इसके बिसाइड्स मैंने कंप्यूटर जीके की भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो अपने चैनल पर अपलोड की है, यदि आप उसको देख लेते हैं तो कंप्यूटर के जो भी 5 से 6 सवाल आपके ukpsc RO/ARO में पूछे जाएंगे आप सभी के सही आंसर मार्क कर पाएंगे, इसलिए उस वीडियो को भी आप एक बार ध्यान से देख लें। इसके बिसाइड्स हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, ऑलराइट, टेलीग्राम चैनल है, the user name and the description of that Telegram group I will provide in the comment section of this video. But यहाँ पे साथ ही मैं आपको बता भी देता हूँ, the user name of our Telegram group is UKPSC exams 2023। इसको आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पैनल पे एंड आप उस ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें जहाँ पे मैं रेगुलरली जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं with respect to UKPSC RO/ARO of history, geography, polity, economy, uttarakhand GK, Current Affairs, uttarakhand Current Affairs, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सभी टाइमली वहाँ पे डिस्कस करता रहता हूँ। एंड अभी दो क्वेश्चंस आपके UKPSC EO का एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का जो 26 नवंबर को पेपर हुआ था, एग्जैक्टली कॉपीड जो मैंने स्क्रीनशॉट होके वहाँ पे डाले थे एग्जैक्टली वहीं से आए थे। ऐसे तो बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट हुए थे, बट दो क्वेश्चंस जो मैं आपको बताता हूँ रिसेंट में ही मैंने वहाँ पे शेयर करे थे। One was regarding exercise Talisman Sabre, Talisman Sabre, ये मैंने वहाँ पे स्क्रीनशॉट डाला था, वो आपको देखने को मिल जाएगा। एंड क्लियरली एक और जो आपका क्वेश्चन आया था वहाँ पे, वो भी मैंने शेयर किया था, that was regarding your exercise nomadic elephant, ठीक है। इसके बिसाइड्स मैंने पहले भी बताया था that G twenty पे क्वेश्चन आएगा। जी ट्वेंटी पे आपका अमिताभ कांत जो शेरपा थे उसके बारे में क्वेश्चन आया। Then Chandrayaan से भी क्वेश्चन पूछा गया, या Vikram lander, Pragyan rover and P Veeramuthil mission director या project director of Chandrayaan three, इस पर भी क्वेश्चन आया। चंद्रयान थ्री कब लॉन्च हुआ? फोर्टीन जुलाई 2023, पहुंचा कब? ट्वेंटी थर्ड अगस्त 2023, या जहाँ पे अब हम स्टेट स्पेस डे भी मनाने लग गए हैं। तो ये जितने भी इंपॉर्टेंट थीम्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, नोबेल प्राइज मैंने बोला था उस पर क्वेश्चन आएगा, अगेन नोबेल प्राइज पे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिला। एंड यही सभी थीम्स आपको आपके R O A R O exam में भी रिपीट होते हुए दिखेंगी। तो किन किन टॉपिक्स पे आपको आपके लास्ट ट्वेल्व डेज में स्पेशल फोकस करना चाहिए, वो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा। साथ ही आपके साथ यह भी शेयर करूँगा that safe marks आपके कट ऑफ कितने रहने वाले हैं as to as to clear the cut off. तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एस्पिरेंट्स के साथ शेयर करें एंड हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जितने भी रिमेनिंग डेज हैं उसमें मैं मैक्सिमम आउटपुट वाली कुछ ऐसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपके समक्ष ला सकूं जिनके वेरी हाई चांसेस हैं आपके ukpsc RO/ARO में रिपीट होने के। ऑलराइट, तो सबसे पहले मैं आप, आपको बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपको रिवाइज करके जाने जाने। देखिए, एक पूरा दिन मेरे हिसाब से आप Current Affairs को दे ही दें। अगर आपकी Current Affairs की तैयारी अभी तक उतनी अच्छी नहीं है एंड है भी, तो आप Current Affairs को एक दिन दे सकते हैं एंड इसके साइड बाय साइड आप जनरल एप्टीट्यूड की प्रैक्टिस तो चला ही सकते हैं जितने भी आपके रिमेनिंग डेज हैं। थोड़ा थोड़ा जनरल एप्टीट्यूड आप रोज प्रैक्टिस करें, वेरी इंपॉर्टेंट। पचास मार्क्स का आपका जनरल एप्टीट्यूड का पोर्शन आने वाला है, so that is very very important. Current affairs को आप एक दिन तो दे ही दें, वेरी इंपॉर्टेंट। एक से दो दिन Current Affairs को दे, वो मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ because आपका दस से पंद्रह नंबर का Current Affairs का पोर्शन आने वाला है। इसके बिसाइड्स आप तीन से चार दिन uttarakhand GK को दे सकते हैं कंप्लीटली, because तीस से पैंतीस नंबर का आपका uttarakhand GK का भी पोर्शन आने वाला है। तो uttarakhand GK plus current ही आपकी लगभग आपकी पचास नंबर की आने वाली है। बिसाइड्स that आप एक से दो दिन पॉलिटी को भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका कहीं ना कहीं दस क्वेश्चन इससे भी आने वाले हैं, दस से बारह क्वेश्चन, तो साठ नंबर तो आपका यही हो गया। इसके बिसाइड्स हिस्ट्री, ठीक है, हिस्ट्री को भी आप एक दिन दे सकते हैं। अगेन हिस्ट्री में भी आपके दस से बारह क्वेश्चन आएंगे मॉडर्न हिस्ट्री के, जिसमें से आपको मिलेंगे सात से आठ क्वेश्चन आपको मॉडर्न हिस्ट्री के देखने को मिल सकते हैं। अगर बारह क्वेश्चन आए तो आपको सात क्वेश्चन मॉडर्न हिस्ट्री के डेफिनेटली वहाँ पे देखने को मिलेंगे। इसके बिसाइड्स एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मुझे लगता है that is science तो है ही, साइंस में कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस एक ऐसा टॉपिक है जैसा कि मैंने आप सभी को बताया, very important and very easy. अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं जो मैंने अपने चैनल पर अपलोड करी है, जहां पे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने कंप्यूटर साइंस के डिस्कस किए हुए हैं, तो आपको उन्हीं से क्वेश्चन रिपीट होते हुए दिखेंगे अपने on the day of the examination. So इसको आप साइड बाय साइड परस्यू कर सकते हैं जितने भी रिमेनिंग डेज हैं along with your general science.
जनरल साइंस में भी आपको पता होगा बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और एक सेट पैटर्न पे ही यूकेपीएससी क्वेश्चन पूछता है, तो दो दिन आप जनरल साइंस को भी दे सकते हैं। एंड इसके बिसाइड्स जो इंडियन ज्योग्राफी है एंड जितने भी मिसलेनियस टॉपिक्स हैं इनको भी आप दो दिन में कवर करने की कोशिश कर सकते हैं। बट जो इंपॉर्टेंट थीम्स मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको लगता है ये बहुत ज़्यादा मैंने बता दिया है तो चार पांच टॉपिक्स पे स्पेशल फोकस रखें। UK GK very very important, current affairs very important, इसके बिसाइड्स कंप्यूटर साइंस के जो पांच क्वेश्चन आने वाले हैं very very important, Indian polity very important, and then your modern history. ये जो पांच मैंने आपको थीम्स बता दी ना, एंड इसके बिसाइड्स जनरल एप्टीट्यूड तो है ही जो पचास नंबर का रहेगा, उसको तो आप इग्नोर कर ही नहीं सकते। बट जीएस के पोर्शन में आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स ये जो मैंने आपको पांच टॉपिक्स बता दिए इनको तो आप शॉर्ट शॉर्ट करके जाएं। तीस से पैंतीस नंबर आपका ये होगा, thirty two thirty five marks ये आएगा। Current Affairs आएगी आपकी दस से पंद्रह नंबर की, ऑल राइट, Current Affairs की भी आपकी दस से पंद्रह नंबर की आने वाली है, Current Affairs भी आपकी दस से पंद्रह मार्क्स की आएगी। Then आपकी मॉडर्न हिस्ट्री जो आएगी, मॉडर्न हिस्ट्री की भी आपके छः से सात क्वेश्चन आएंगे। एंड आपका जो कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर साइंस के भी आपके पांच क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। यूके जीके मैं पहले ही बता चुका हूँ, यूके जीके इसमें तीस से पैंतीस आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। ऑल राइट, सो जितने भी ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इनको तो आप बिल्कुल भी छोड़ के ना जाएं। And polity as I have already told दस से बारह क्वेश्चन, तो आप ये देख लीजिए, इनको ही आप अगर समअप करके देख लें तो तीस क्वेश्चन यहाँ और पंद्रह क्वेश्चन पैंतालीस और छः इक्यावन, पाँच छप्पन और ये दस, अगर around sixty five to seventy marks तो आपका इसी पोर्शन से आने वाला है जो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। तो ये जो पांच टॉपिक है ना, UK GK, current affairs, modern history, computer science and polity, last के जितने भी रिमेनिंग डेज हैं उनमें इन टॉपिक्स को स्पेशल फोकस पे रखें along with your general aptitude का पोर्शन जो कि पचास नंबर का आने वाला है and is very very important from your examination point of view, very very important. इस स्ट्रेटेजी को अगर आप अपनाएंगे तो जरूरी आप सफलता पाएंगे अपने आगामी R O A R O pre परीक्षा में। एंड बहुत सारे एस्पिरेंट्स जो मेरे साथ काफ़ी लंबे समय से तैयारी करते आए हैं उनको पता है that whatever direction I have been giving, जो भी मैं चीज़ें आपको बताता आया हूँ ओवर टाइम, वो आपको फ़ायदा जरूर देती हैं on the day of the examination. जितने भी एग्जाम हुए हैं, बी it आपका UKPSC AE का एग्जाम जो हुआ था, then आपका ड्राफ्ट्समैन का पेपर हुआ, इन्वायरमेंट सुपरवाइजर का पेपर हुआ, ये जितने भी पेपर हुए हैं उनमें से काफ़ी क्वेश्चन जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ अपनी वेरियस वीडियोस में as well as on my Telegram channel, आपको वहाँ रिपीट होते हुए दिखते हैं। इसलिए जो जो मैं आपको थीम्स बता रहा हूँ उन पर स्पेशल फोकस रखें एंड I am sure आप बहुत अच्छे मार्क्स लाकर प्री परीक्षा को आसानी से पार कर जाएंगे। चलिए, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपके साथ अभी डिस्कस कर दी दैट आपके क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए in the last remaining twelve days. Okay, last twelve days जो आपके हैं उसमें आपकी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए for upcoming UKPSC RO/ARO 2023। Very very important चीज़ मैंने आपके साथ शेयर कर दी। ऑलराइट, इसके बिसाइड्स लास्ट चीज़ जो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, अब बहुत सारे एस्पिरेंट्स बोलेंगे दैट अभी तो पेपर भी नहीं हुआ एंड आप कैसे सेफ मार्क्स बता सकते हैं। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है एक बात को जान लेना दैट अगर आप बोलेंगे, आपको पता है पैटर्न क्या है, हंड्रेड मार्क्स की जीएस आएगी एंड फिफ्टी मार्क्स का आपका जनरल एप्टीट्यूड आने वाला है, तो In order you know to ensure your selection आपको इंश्योर करना है दैट जनरल एप्टीट्यूड पोर्शन में जहाँ पे आपकी लॉजिकल रीजनिंग अच्छी खासी रहने वाली है, इतना डिफिकल्ट भी मुझे नहीं लगता मैथ्स पूछी जाएगी बिकॉज ये कोई एफ आर ओ का पेपर नहीं है जहाँ पे only science graduates are allowed, यहाँ पे हर कोई आपका पार्टिसिपेट कर सकता है इन द एग्जामिनेशन। तो लॉजिकल रीजनिंग का जो पोर्शन रहेगा वो मुझे लगता है थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा as compare to normal arithmetic. And यहाँ पे फोर्टी मार्क्स तो आपको स्कोर करने ही पड़ेंगे and forty plus will be a nice score for those people जिनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है मैथमेटिक्स एग्जामिनेशन देने का। तो forty plus will be a nice score and इतने मार्क्स तो आपको लाने ही पड़ेंगे। फॉर अनरिजर्व्ड मेल की मैं बात कर रहा हूँ, अनरिजर्व्ड मेल यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए फोर्टी मार्क्स तो आपको एम करने पड़ेंगे in your fifty marks of general aptitude. And यहाँ भी आपको देखिए तीस पैंतीस की uttarakhand आनी है, देन दस मार्क्स की पॉलिटी आपकी आनी है, ऐसी दस से पंद्रह मार्क्स की आपकी करंट आनी है, पाँच नंबर की कंप्यूटर साइंस एंड दस से पंद्रह की हिस्ट्री, जिसमें अगेन पाँच से सात मार्क्स की मॉडर्न हिस्ट्री भी आनी है। तो आप कहीं ना कहीं इसमें साठ मार्क्स तो एम करें ही करें, ठीक है। सिक्सटी प्लस यहाँ पे एम रखें तो सिक्सटी प्लस और फोर्टी प्लस अगर आप एम रखेंगे ना तो ईजिली आप हंड्रेड प्लस इसमें स्कोर करेंगे। एंड इतना भी मुश्किल नहीं है अगर आपकी तैयारी अच्छी है एंड जो मैंने आपको स्ट्रेटेजी बताई है अगर आप उसको ढंग से फॉलो करेंगे तो। इन माई ओपिनियन जो आपके सेफ मार्क्स रहने वाले हैं in order to ensure your selection in the upcoming R O A R O pre in unreserved general category is hundred plus. मेरे हिसाब से जो अगर आप हंड्रेड प्लस का स्कोर ले आते हो ना इस पेपर में तो you will definitely crack this examination. आप प्री की कट ऑफ ईजिली पार कर लेंगे। बहुत सारे एस्पिरेंट्स बोलेंगे that UK triple S C की आप हाल ही में कट ऑफ देखिए बहुत हाई जा रही है, eighty percent, eighty five percent भी स्टूडेंट्स नंबर ला रहे हैं। बट देखिए बहुत सारा डिफरेंस होता है जब आप यू नो डिफरेंट टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। Hindi इस पेपर में आने रही है, पचास मार्क्स की जनरल एप्टीट्यूड इंट्रोड्यूस कर दी गई है, तो अगर आप हंड्रेड प्लस मार्क्स इसमें ले आते हैं तो मेरे ख्याल से आपका सिलेक्शन हंड्रेड एंड टेन परसेंट इस पेपर में हो जाएगा। तो इंश्योर दैट आप sixty plus marks general aptitude में, general studies में ले आएँ एंड चालीस प्लस मार्क्स आप जनरल एप्टीट्यूड में ले आएँ। That will be more than enough according to me. All right then, all the best aspirants. जो भी आपके डाउट्स हैं, क्वेरीज हैं, you can ask me on my Telegram channel. इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी आप मुझे करके बताएं, कमेंट करके दैट किस तरीके की वीडियो आप आने वाले टाइम में पसंद करेंगे। You want me to discuss some important themes, आप चाहते हैं मैं कुछ इंपॉर्टेंट थीम जिससे क्वेश्चन आना ही आना है वो डिस्कस करूं, या आप चाहते हैं जो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं uttarakhand के उनको आपके साथ डिस्कस करूं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। Till then, all the very best, keep learning, see you soon in the next video.